Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम Class 8th Maths की बुक का चैप्टर 11 Mensuration की एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन 1 और 2 देखने वाले हैं। तो देखिए जो क्वेश्चन 1 है उसमें हमें बोला गया है कि एक तो भाई स्क्वायर गार्डन है और एक है रेक्टेंगुलर गार्डन। हम लोगों को इसके मेजरमेंट दिए हुए हैं। स्क्वायर गार्डन एक 60 है तो भाई स्क्वायर की तो सारी की सारी साइड्स इक्वल होती हैं तो सारे के सारे 60 हो जाएंगे, और रेक्टेंगल की हम लोगों को सिर्फ लेंथ बता रखी है। अब हमें एक चीज़ ये बता रखी है कि दोनों के ना पैरामी-, पेरीमीटर्स जो हैं सेम है, यानी कि जो स्क्वायर का पेरीमीटर है वही रेक्टेंगल का पेरीमीटर है। अब हमें बताना है कि इनमें से एरिया किसका बड़ा होगा। इन दोनों फिगर्स का पेरीमीटर सेम है और हमें एरिया निकाल करके बताना है कि कौन सा बड़ा होगा। स्क्वायर का हम लोगों को साइड पता है और रेक्टेंगल की हमें सिर्फ लेंथ पता है। तो देखिए ये वाला क्या है, ये वाला तो हमारा स्क्वायर है। स्क्वायर की एक साइड जो होती है वही सारी होती है, यानी कि जो सारी की सारी साइड 60 हो जाएंगी। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है 4 इंटू साइड, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है बेसिक Science चैप्टर के कि हमें फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। एक तो हमें पेरीमीटर के पता होने चाहिए और दूसरा हमें, अ, उनके एरिया के। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर होता है 4 इंटू साइड, यानी कि 4 इंटू साइड, तो साइड है हमारे पास 60, तो 4 इंटू 60 हमारे पास आ जाएगा 240, 240 मीटर, क्योंकि 60 मीटर है तो 240 मीटर हमारा पेरीमीटर हो जाएगा स्क्वायर का। इसी तरीके से पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल जो है उसका फॉर्मूला होता है 2 इंटू एल प्लस बी। हमारे पास यहाँ पर लेंथ है तो 2 इंटू एल की जगह 80 और बी की जगह बी छोड़ दें। अब क्वेश्चन में हमें एक बात ये बता रखी थी कि जो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर है वही पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल है, यानी कि इन दोनों का जो पेरीमीटर है वो सेम है। तो हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन अगर 1 माने, इसको 2 मान लें, फिर हम कर, क्या कर देंगे कि perimeter of square is equals to perimeter of rectangle, इन दोनों इक्वेशन को साथ में रख देंगे। तो 2 इंटू एल प्लस बी यानी कि 2 into eighty plus B, 2 into eighty plus B किसके बराबर हो जाएगा, 240 के, क्योंकि इन दोनों का पेरीमीटर सेम है तो हम लोग इक्वेट इनको कर सकते हैं। तो 240 is equals to 2 into eighty plus B, क्योंकि ये perimeter rectangle 2 into eighty plus B आया था और इसको हम लोग इसके इक्वेट कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, जो 2 मल्टीप्लाई में था वो इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके डिवाइड हो जाएगा, कटेगा तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ये हमारा 120 आ जाएगा। अब ये इधर बी के साथ 80 प्लस में था, इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके माइनस हो जाएगा, तो 120 माइनस 80 हमारा आ जाएगा 40, यानी कि जो रेक्टेंगल है इसकी ब्रेथ कितनी आ गई, रेक्टेंगल की ब्रेथ हमारे पास 40 आ गई। अब हमें ये पता है कि रेक्टेंगल की लेंथ जो है दोनों सेम होती हैं और ब्रेथ भी सेम होती हैं। अब हमारे पास रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेथ दोनों आ गई, स्क्वायर की हमारे पास साइड है तो हम एरिया निकाल लेंगे। अब इजीली दोनों का एरिया निकाल सकते हैं। तो एरिया ऑफ स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा साइड का स्क्वायर। एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड, यानी कि साइड का स्क्वायर। तो 60 इंटू 60 हमारे पास आ जाएगा, एरिया ऑफ स्क्वायर आ जाएगा 60 इंटू 60।
और एक एरिया ऑफ स्क्वायर हमारे पास क्या बन के आएगा, 3600 मीटर स्क्वायर। एरिया ऑफ स्क्वायर हमारे पास 3600 मीटर आ गया। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, है ना। एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ हमारे पास 80 है और ब्रेथ हम लोगों ने 40 निकाली है, तो एट फोर जा थर्टी टू, तो यानी कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हो गया, 3200 हो गया। So area of square is greater than area of rectangle, तो स्क्वायर का एरिया रेक्टेंगल के एरिया से बड़ा आएगा। So area of square is greater than area of rectangle. ठीक हो गया, इस तरीके से निकाल लिया। इस क्वेश्चन में हम लोगों को एक तो एरिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए था इन दोनों का, एक तो पेरीमीटर का फॉर्मूला पता होना चाहिए था, क्योंकि दोनों के दोनों के पेरीमीटर सेम थे तो हम लोगों ने पेरीमीटर इक्वेट कर दिए और लेंथ हमारे पास 80 थी और ब्रेथ हमारे पास 40 आ गई। फिर हम दोनों ने दोनों का एरिया निकाल दिया, area of square, area of rectangle, और हमें पता लग गया कि भाई स्क्वायर का एरिया बड़ा है। और यही हम लोगों से क्वेश्चन में पूछा गया था कि कौन सा किसका एरिया बड़ा है, तो स्क्वायर का एरिया रेक्टेंगल के एरिया से इस क्वेश्चन में बड़ा है। So area of square is greater than area of rectangle, ये हमें पता लग गया। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन 2 में हमें बोला गया है Mrs Kaushik has a square plot with measurement as shown in the figure. हमें फिगर में मेजरमेंट बता रखी है। मिसेस कौशिक का एक स्क्वायर प्लॉट है जिसकी मेजरमेंट है, स्क्वायर प्लॉट है, इसका मतलब क्या है कि चारों की चारों साइड इक्वल है, यानी कि 25 हमें दे रखी है तो सारी की सारी क्या होंगी, 25 ही होंगी, क्योंकि स्क्वायर जो होता है उसकी सारी साइड्स इक्वल होती हैं। अब उनका स्क्वायर प्लॉट है, उनको कंस्ट्रक्ट करना है अपना घर बीचों बीच और साइड में उनको चारों तरफ घर के गार्डन बनाना है। Find the cost of developing garden around the house at the rate of 55 पर मीटर स्क्वायर। तो हमें बताना है कि जो ये मिसेस कौशिक हैं, इनको जो चारों तरफ ये गार्डन बनाना है ना, इस गार्डन को बनाने की कॉस्ट क्या आएगी, मतलब गार्डन बनाने की कॉस्ट हमें इस क्वेश्चन से निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग को एरिया ऑफ प्लॉट हमें पता है, एरिया क्या है, मतलब प्लॉट क्या है, स्क्वायर है, ये हमें क्वेश्चन में बताया। तो ये एक 25 है तो ये वाला भी 25 हो जाएगा। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड का स्क्वायर, यानी कि साइड टू साइड। तो area of plot 25 into twenty five हो जाएगा, यानी कि 625 मीटर स्क्वायर। तो प्लॉट का एरिया क्या आ जाएगा, एरिया जो है प्लॉट का वो आ गया 625। देखो ये जो पूरा का पूरा एरिया, यानी कि ये वाला पूरा, ये जो पूरा सारा का सारा, अगर मैं इसको भी देखो ऐसे, ये पूरा जितना ये पूरा प्लॉट है सारा, इस पूरे का एरिया हमारे पास आ गया 625 मीटर स्क्वायर। अब हाउस का एरिया, अब क्योंकि चारों तरफ तो गार्डन है और घर कहाँ पर है, घर सिर्फ बीचों बीच है, तो ये जो ग्रीन पार्ट है सिर्फ इतने ही पार्ट में घर बना हुआ है, चारों तरफ उन्होंने गार्डन बनाया है, खुली जगह छोड़ी है। तो बीच में जो हाउस है, अब हाउस का एरिया हम लोग निकाल लेंगे ईजिली, क्योंकि रेक्टेंगुलर और हमें बता रखा है कि इसकी लेंथ जो है वो ट्वेंटी है और ब्रेथ फिफ्टीन है, तो एरिया ऑफ हाउस आप लोग निकाल लोगे ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन, यानी कि फिफ्टीन टू जा थर्टी और थ्री हंड्रेड मीटर स्क्वायर हमारे पास एरिया ऑफ हाउस आ गया। एरिया ऑफ प्लॉट हमारे पास ये आ गया था। अब गार्डन निकालने के लिए अब देखो सिंपल सी बात है, हमारे पास टोटल है, टोटल पूरा का पूरा एरिया भी हमारे पास है, टोटल एरिया है हमारे पास 625, ये बीच वाला भी है हमारे पास, हमें सिर्फ ये निकालना है, तो बड़े में से छोटे को माइनस कर देंगे और तो हमारे पास पूरा आ जाएगा। तो एरिया ऑफ गार्डन डेवलप्ड क्या हो जाएगा, area of plot minus area of house, plot में से हाउस के एरिया को माइनस कर देंगे तो हमारे पास गार्डन का एरिया आ जाएगा। तो यानी कि 625 में से 300 माइनस कर देंगे तो 325 मीटर स्क्वायर का उन्होंने चारों तरफ गार्डन बनाया है। हमें बताना है what is the cost of developing the garden, तो जो भी एरिया आया है गार्डन का उसको 55 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो cost of developing the garden हो जाएगी हमारे पास 325, क्योंकि 325 एरिया ऑफ गार्डन आया है। गार्डन को बनाने की पर मीटर की कॉस्ट हमारी 55 आई है, तो टोटल कॉस्ट कितनी आई होगी, 325 को 55 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा 17,875। ये हमारे पास 17,875 आंसर आ जाएगा। तो cost of developing the garden कितनी आ गई, गार्डन को डेवलप करने की कॉस्ट हमारे पास आ गई है 17,875। इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्योंकि पूरा का पूरा पूरा एरिया बताया था कि गार्डन का एरिया कितना है, फिर उसके बाद हम लोग को घर का एरिया बताया था, गार्डन मतलब पूरा टोटल हम लोग को एरिया बताया था प्लॉट का, फिर उसके बाद घर का एरिया बताया था, तो टोटल प्लॉट में से घर के एरिया को माइनस करके गार्डन का एरिया आ गया। फिर पर मीटर स्क्वायर की कॉस्ट बताई थी 55, तो गार्डन के एरिया से हम लोगों ने पर मीटर कॉस्ट को मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास फाइनली आंसर आ गया। इस वीडियो में हम लोगों ने दो क्वेश्चन देखे, क्वेश्चन 1 एंड 2। आगे के वीडियो में हम लोग होपफुली पूरा का पूरा चैप मतलब ये जो एक्सरसाइज है 3 4 5 तीनों क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। आप अगर आप लोगों को सच में वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा चैनल को और शेयर भी करिए। Thank you.